दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप लोगों को Indian Oil समेत सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है जीनस पावर लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 140 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया 0.75 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ल्यूपिन लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 890 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया फोर रुपीस का। इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्टीन ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वहीं जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्टीन ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Walchand people first limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 126 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का। इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है आंध्रा पेपर लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 412 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया 12.50 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है tasty bite eatables limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 13,697 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का। हालांकि स्टॉक प्राइस के हिसाब से डिविडेंड काफी ज्यादा कम है। इस डिविडेंड को देने की एक्स डेट होने वाली है फोर्टीन ऑफ जुलाई की एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्टीन ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एपीएम फिनवेस्ट लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 131 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है टू इस टू वन के रेशियो से। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में यहाँ पे आपका जो एक स्टॉक होगा वो तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट है वो सेवेंथ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वहीं जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ जुलाई की। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Indian Oil corporation limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 94 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेवेंथ ऑफ जुलाई को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस रहने वाला है वो राइट इश्यूज को लेकर रहने वाला है। राइट इश्यूज के अंदर क्या होता है उसको एक बार ही समझा देता हूं। राइट इश्यूज में क्या होता है, कंपनी आपको एक अपॉर्चुनिटी देती है। अगर आपके पास में ऑलरेडी कंपनी के स्टॉक्स मौजूद हैं तो आप कंपनी के और स्टॉक्स को एक डिस्काउंटेड प्राइस पे परचेज कर पाओगे एंड ये जो डिस्काउंटेड प्राइस होता है ये मार्केट प्राइस से काफी कम होता है और इसका जो रेशियो रहता है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक एग्जाम्पल दे देता हूं, अब पता नहीं कंपनी किस रेशियो से अनाउंस करे। अगर सपोज कर लेते हैं हंड्रेड इस टू टेन का रेशियो है तो अगर आपके पास में इस कंपनी के ऑलरेडी सौ स्टॉक्स होंगे तो आप अगले दस स्टॉक्स को जो है एक डिस्काउंटेड प्राइस पे परचेज कर पाओगे। वो जो डिस्काउंटेड प्राइस होगा, सपोज कर लेते हैं अगर एटी रुपीस का आता है तो आपके पास कंपनी के सौ स्टॉक्स हैं और आप दस स्टॉक्स अगर परचेज करते हो तो अस्सी रुपए के हिसाब से आपको और कंपनी के दस स्टॉक्स यहाँ पे मिल जाएंगे।
तो अब ये रेशियो क्या होता है और डिस्काउंटेड प्राइस क्या रहता है, ये पूरी तरह से कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है। अभी मैंने आपको एक बार एग्जांपल दिया है, तो देखते हैं आप कंपनी किस रेशियो से और क्या डिस्काउंटेड प्राइस के साथ में जो है राइट इश्यूज को अनाउंस करेगी। जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर मैं इतना ही रखते हैं। यही सात स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.